हेलो फ्रेंड्स, मैं CA Puneet Jain आपका स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं यहां पर आपको बताने वाला हूं form 26QB TDS on sale of property. तो इस केस में क्या है कि अगर आप कोई भी प्रॉपर्टी परचेज करते हैं जिसकी वैल्यू 50 लाख से ज्यादा है तो आपको 1% TDS deduct करना होता है। अब यहाँ पर जो बात की जाती है, क्या ये 50 लाख की वैल्यू जो है एक्सक्लूड रहेगी, इंक्लूड रहेगी, वो सारी बातें करने वाले हैं। फॉर्म डायरेक्ट हम कैसे फाइल करेंगे, अगर एक से ज्यादा बायर हैं या एक से ज्यादा सेलर है तो उस केस में फॉर्म कैसे फाइल करना पड़ेगा, सब कुछ यहाँ पर सीखने वाले हैं। ये फॉर्म आप खुद से 5 मिनट के अंदर फाइल कर सकते हैं। फॉर्म 26QB पहले फाइल करना होता है, उसके साथ साथ हाथ के हाथ यहाँ पर पेमेंट आपको करनी होती है। पेमेंट के मोड जो है ऑनलाइन भी कर सकते हैं या फिर आप जो है बैंक में चालान के थ्रू भी कर सकते हैं। सेकंड थिंग आती है कि जब आपका ये फॉर्म कंप्लीटली सबमिट हो जाता है उसके बाद आपके पास क्या डॉक्यूमेंट होगा जिसको आप सेलर को देंगे ताकि वो आपके नाम पे रजिस्ट्री कर सके। तो उसके लिए फॉर्म जो है वो 16B download करना होता है। उसके लिए भी मैं पूरा प्रोसेस बताऊंगा, वीडियो काफी शॉर्ट में रहेगा, वीडियो को स्किप मत करिएगा। इनकम टैक्स की ऑफिशियल वेबसाइट है W W dot income tax dot G O V dot in, तो आप नोट कर लीजिए। सबसे पहले आपको यहाँ पर अपने पैन कार्ड को रजिस्टर करना है। अगर आपका पैन नंबर अभी तक इस पोर्टल पर रजिस्टर नहीं है तो रजिस्टर पर क्लिक कर लीजिएगा। ये पोर्टल आपको खुद से बता भी देगा कि आपका पैन नंबर रजिस्टर है या नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर पैन नंबर एंटर करेंगे, वैलिडेट पर क्लिक करते हैं आपको बता देगा कि आपका रजिस्टर है या नहीं है। अगर रजिस्टर नहीं है तो वैलिडेट करेगा, कंटिन्यू करना है, अपनी आपको डिटेल एंटर करनी है। डिटेल्स में जैसे डेट ऑफ बर्थ हो गया, आपका नेम हो गया, सेकंड पेज पे address, email ID, mobile number को कंफर्म करना है, ओटीपी से वेरीफाई कराना है, फिर एक पासवर्ड सेट कर लीजिएगा। लॉगिन आईडी जो है वो आपका पैन नंबर ही रहेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर फिर से लॉगिन के थ्रू प्रोसीड करने वाला हूँ। लॉगिन मेरे पास है, लॉगिन करके मैं आपको बताऊंगा कि कहाँ से फॉर्म एक्सेस करना है, किस टाइप से पेमेंट करनी है, क्या क्या डिटेल्स वहां पर फिल करनी है। पहले मैं यहाँ पर एक लॉगिन कर लेता हूँ। अब यहाँ पर हम बात करने वाले हैं कि आपके सामने इस टाइप का प्रीफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको ई फाइल में जाना है और ई पे टैक्स पर क्लिक करना है। ये एक्टिविटी आप अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं, बट इसको करने से पहले आपको एक चीज का ध्यान रखना है, क्या कि जो आपका एड्रेस है वो आपको अपडेट कर लेना है। अगर आपका लॉगिन ऑलरेडी हो रखा था तो यहाँ पर माई प्रोफाइल में जाकर उसको अपडेट कर लीजिएगा। जब तक आप एड्रेस अपडेट नहीं करेंगे तब तक आप ये फॉर्म नहीं भर पाएंगे। सेकंड थिंग है कि फॉर्म के साथ साथ हमें पेमेंट भी करना मैंडेटरी है क्या? जी हाँ, जब भी आपको मैंडेटरी है पेमेंट भी करना जरूरी है, अदरवाइज ये फॉर्म कंप्लीट नहीं माना जाएगा। और आपकी जो है, जो जिस एक्टिविटी के लिए आप ये करने जा रहे हैं, फॉर्म फाइल करने जा रहे हैं, वो आपकी कंप्लीट नहीं होगी। सेकंड थिंग आती है कि अगर आपके एक से ज्यादा सेलर्स हैं या एक से ज्यादा बायर्स हैं, उस केस में क्या करना है। देखिए, इस फॉर्म में जो है ऑप्शन आता है कि जहां पर आप जो प्रॉपर्टी परचेज कर रहे हैं वो एक से ज्यादा बायर है, तो आप उसको यस करके प्रोसीड कर सकते हैं।
इसी तरह से सेलर के केस में भी ऑप्शन आता है कि एक से ज़्यादा सेलर हैं, आप यस करके या नो करके प्रोसीड कर सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि जो बायर है, वो अपने रेशो के अकॉर्डिंग फॉर्म को फ़ाइल करें, क्योंकि उनके पैन कार्ड पर डिटेल एंटर होगी। इसी तरह से एज ए सेलर अगर ये आप वीडियो देख रहे हैं प्रॉपर्टी सेल करने वाले, उनको भी ये चीज़ का ध्यान रखना है कि जो बायर है, वो उनका फॉर्म फ़ाइल कर रहा है। सपोज़ करें यहाँ पर आपका जो स्टेक है सेलर एज ए सेलर वो उस प्रॉपर्टी में चालीस परसेंट है। तो आपका जो फॉर्म है, अगर वो आपके पैन कार्ड पर हंड्रेड परसेंट का फॉर्म आ जाएगा तो कल को आपको अपनी आईटीआर में भी पूरी की पूरी इनकम दिखानी पड़ेगी, जबकि उसकी, उस केस में आपका रेशो केवल चालीस परसेंट है। तो यहाँ पर यह सजेस्ट किया जाता है इनकम टैक्स में ऑफिशियली भी ये चीज़ है उस प्रोविज़न के अंडर में कि जितना रेशो वाइज जितना भी सेलर का रेशो है, उसके लिए वो फॉर्म भरना चाहिए। उसी तरह से बायर को भी ये चीज़ ध्यान रखनी चाहिए कि जब वो बाय कर रहे हैं तो उनके पैन कार्ड पे भी ये प्रॉपर्टी बाय की डिटेल्स आएगी, क्योंकि वो TDS डिडक्ट कर रहे हैं तो उस केस में जो डाटा है वो मिसमैच हो जाएगा। इसी तरह से जो भी आप रजिस्ट्री करा रहे हैं, रजिस्ट्रार को भी आपको प्रॉपर इंफॉर्मेशन देनी है कि इस पर्टिकुलर अमाउंट का ये हिस्सेदारी यहाँ पर अपलोड करनी है, दूसरे पर्सन की जो हिस्सेदारी है वो उसके पैन कार्ड पर जानी चाहिए। काफ़ी केस में ऐसा देखा गया है कि जो प्रॉपर्टी की टोटल वैल्यू है वो सभी पैन कार्ड पर टोटल टोटल आ जाएगी। तो उस केस में क्या होगा कि अगर आपने आईटीआर में प्रॉपरली रिपोर्टिंग नहीं की टोटल वैल्यू को तो आपको नोटिस आएगा और नोटिस में आपको फ्यूचर में जाकर काफ़ी प्रॉब्लम होने वाली है। तो ये फॉर्म भरते वक्त आपको चीज़ ध्यान रखना है और जो सेलर है उसको भी ध्यान रखना है कि जो बायर है वो क्या फॉर्म फ़ाइल कर रहे हैं, कितने रेशो पर फ़ाइल कर रहे हैं। मतलब अगर सेलर एक से ज़्यादा है तो उनको आपको ये बोलना चाहिए कि दो फॉर्म फ़ाइल करें। इसी तरह जो बायर है, अगर बायर दो है तो दो फॉर्म फ़ाइल करें, इसी तरह से तीन है तो तीन करें। अगर सिंगल पर्सन कर रहा है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, इनकम टैक्स वालों को कोई प्रॉब्लम नहीं है, इनकम टैक्स का अपना कंप्लायंस हो रहा है उस केस में, उनको कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए अब स्टार्ट कर लेते हैं। न्यू पेमेंट पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर आपको फॉर्म ट्वेंटी सिक्स क्यू भी मिल जाएगा, प्रोसीड पर क्लिक करना है। जैसे मैंने नेक्स्ट प्रोसीड किया है तो यहाँ पर जो है आपकी डिटेल आ जाएगी, जो डिटेल आपकी माई प्रोफ़ाइल में है। अब यहाँ पर आपको खुद से सेलेक्ट करना है रेजिडेंट, नॉन रेजिडेंट, ये आप अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करेंगे। अब अगर आपने नॉन रेजिडेंट यहाँ पर सेलेक्ट कर दिया तो आप फॉर्म ट्वेंटी सिक्स क्यू भी नहीं भर पाएँगे, इसलिए आपको ट्वेंटी सेवन क्यू जाना पड़ेगा। ट्वेंटी सेवन क्यू का मतलब ये है कि जो सेलर का स्टेटस है, ध्यान से समझिएगा, रेजिडेंट स्टेटस ऑफ़ जो सेलर है वो क्या है, वो आपका रेजिडेंट स्टेटस ऑफ़ सेलर जो है वो नॉन रेजिडेंट है। उसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो बनाई है, उसका फॉर्म पूरा अलग अलग तरीके से भरा जाता है, उसका बिल्कुल सेपरेट स्टेटस रहता है। तो रेजिडेंट स्टेटस ऑफ़ सेलर वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। फिर इसके बाद नीचे जो मैंने बताया था कि एक से ज्यादा बायर है नहीं, वो सेलेक्ट करना है। कॉन्फिडेंशियल डिटेल्स है वो सब हाइड कर दी गई हैं।
इसके बाद नेक्स्ट पर प्रोसीड करना है। नेक्स्ट पर प्रोसीड करने के बाद अब यहाँ पर जो है दोबारा से यहाँ पर कंफर्म किया जा रहा है, जैसे मैंने रेजिडेंशियल स्टेटस ऑफ़ सेलर वहाँ पर सेलेक्ट कर लिया था तो फिर यहाँ पर आपको ऑटोमेटिकली ये चीज़ आ जाएगी। अगर आप नॉन रेजिडेंट करेंगे तो फॉर्म आगे नहीं बढ़ पाएगा। फिर उसके बाद अब यहाँ पर सेलर का पैन नंबर लिखना है। इसका मतलब है जो फॉर्म 26 क्यूबी जो है वो फ़ाइल करेगा बायर। ये बायर की रेस्पॉन्सिबिलिटी है एज ए इनकम टैक्स में भी, और अब तो जहाँ पर रजिस्ट्री होती है वहाँ पर भी ये इन्फॉर्मेशन दे दी गई है कि 26 क्यूबी के बिना रजिस्ट्री ना की जाए, जहाँ पर वैल्यू पचास लाख से ज़्यादा की होती है। तो ये बायर को भी अपने इनकम टैक्स कंप्लायंस में ध्यान रखना है। कल को अगर आप ये नहीं कर रहे हैं तो आपको पेनल्टी का इंटरेस्ट का नोटिस आएगा और काफ़ी प्रॉब्लम आपको हो सकती है। तो यहाँ पर पैन नंबर लिखना है, सेलर का कंफर्म करना है, अगर आधार नंबर है तो आधार नंबर भी लिखना है। उनका यहाँ पर नेम आ जाएगा, कैटेगरी आ जाएगी कि इंडी मतलब कॉर्पोरेट है या नॉन कॉर्पोरेट है। फिर उसका यहाँ पर उनको आपको उनका एड्रेस एंटर करना है, email ID, mobile number correct enter करनी है। देखिए वही ऑप्शन यहाँ पर भी आ रहा है, ठीक है। तो एक से ज्यादा अगर सेलर है तो आपको जैसा यहाँ पर बताया गया प्लीज फॉर्म अनदर फॉर्म को सेलर के लिए। अगर एक से ज्यादा सेलर नहीं है, नो करके यहाँ पर प्रोसीड करेंगे। तो सेलर के केस में यहाँ पर खुद से भी कहा गया है कि आप इसको प्रोसीड करेंगे अलग फॉर्म। देखिए अगर मैं यहाँ पर यस कर देता हूँ, ठीक है, तो उसके बाद भी कंटिन्यू हो जाएगा, बट लेकिन यहाँ पर लिखा गया है, सजेस्ट किया गया है कि आप अलग से फॉर्म भरें। ये वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। यहाँ पर जो है आपको प्रॉपर्टी का टाइप सेलेक्ट करना है। फिर उसके बाद मैं यहाँ पर बताऊँगा कि जो प्रॉपर्टी डिटेल्स है वो कैसे एंटर करनी है, अगर आपने एग्रीमेंट किया है उस केस में क्या दिखाना है, अगर आपने जो है इंस्टॉलमेंट में प्रॉपर्टी आप ले रहे हैं तब उसको कैसे प्रोसीड करेंगे और वैल्यू कैसे एंटर करके प्रोसीड करेंगे। तो यहाँ पर हम एज्यूम कर लेते हैं कि ये प्रॉपर्टी का टाइप है बिल्डिंग है, आपके अकॉर्डिंग अगर लैंड है तो लैंड आप सेलेक्ट कर लेंगे। फिर प्रॉपर्टी का प्रॉपर एड्रेस यहाँ पर लिखना है, रजिस्ट्री में से आपको एंटर कर लेनी है डिटेल्स। फिर यहाँ पर आता है डेट ऑफ एग्रीमेंट या बुकिंग, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा कि ये जो फॉर्म है ये आपको फाइल करना होता है, कब फाइल करना होता है, विद इन थर्टी डेज आपको करना होता है, एक्टिविटी के थर्टी डेज। तो पेमेंट और क्रेडिट इन दोनों में से जो भी अर्लियर एक्टिविटी है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है लेट फीस इंटरेस्ट भी आ जाएगा। तो आपके डेट ऑफ एग्रीमेंट या डेट ऑफ बुकिंग कुछ भी हो सकती है, उसका इस फॉर्म पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बट जो डेट ऑफ पेमेंट और क्रेडिट है, अगर आप तीस दिन से ज्यादा के पीरियड की यहाँ पर एंटर करेंगे तो फिर आपको इंटरेस्ट और यहाँ पर लेट फीस भी देनी पड़ेगी, ठीक है। तो अब यहाँ पर डेट ऑफ डिडक्शन यानी कि जो पेमेंट की डेट है या फिर क्रेडिट की डेट है, क्रेडिट का इसलिए कहा जाता है कि आपने जो है जो पेमेंट करी है वो हो सकता है बार्टर सिस्टम में हो। बार्टर सिस्टम का मतलब होता है एक्सचेंज में अगर आपने कोई प्रॉपर्टी ली है उस केस में। तो यहाँ पर पेमेंट क्रेडिट भी है, क्रेडिट के और भी अदर एग्जाम्पल्स यहाँ पर कवर हो जाते हैं। पेमेंट में तो डायरेक्ट पेमेंट है, आप जो है चेक से या किसी भी मोड से आप पेमेंट कर रहे हैं, आरटीजीएस ऑनलाइन, वो सब चीजें कवर्ड है यहाँ पर। अब यहाँ पर जो है डेट ऑफ डिडक्शन में वो जो डेट ऑफ पेमेंट क्रेडिट है वो आप सेम ले लीजिएगा।
डिफरेंस मत रखिएगा। अब यहाँ पर डेट ऑफ़ बुकिंग जो है वो आपकी कुछ भी हो सकती है, जैसे मैंने बताया अगर आपकी छह महीने पुरानी भी है तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। ये जो डेट है, ये आप ध्यान से सेलेक्ट करिएगा तो तीस दिन से ज़्यादा गैप इसमें मत रखिएगा, ठीक है? फिर उसके बाद प्रॉपर्टी की वैल्यू, सपोज़ करें यहाँ पर प्रॉपर्टी की वैल्यू आपकी जो है वो सिक्सटी लाख रुपीज़ है, तो सिक्सटी लाख रुपीज़ का यहाँ पर वन परसेंट कैलकुलेट करेगा। अब मैं आपको यहाँ पर दो चीजें बता देता हूँ कि आपकी जो पेमेंट है वो इंस्टॉलमेंट में हो रही है या फिर लमसम। लमसम का मतलब ये होता है कि आप जो चाहे तो अपने जो भी आपके एग्रीमेंट की वैल्यू है उसके बेस पर एक परसेंट TDS जो है जमा करा दे। बाद में जब आपका फाइनलाइजेशन होगा उस केस में जो भी डिफरेंस बच जाएगा उसकी वैल्यू का बाद में आप एक परसेंट का TDS जमा करा सकते हैं। उसमें क्या होगा कि आपका इंटरेस्ट और पेनल्टी भी सेव हो जाएँगे और आपका कंप्लायंस सहीली फ़ाइल हो जाएगा, क्योंकि इस फॉर्म को भरने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। और फ़र्स्ट टाइम में तो आप जैसे अगर फाइल करेंगे तो हो सकता है कि आपको ये चीज़ें समझने में थोड़ा दिक्कत आए, सेकंड में तो आप आसानी से भर पाएँगे। दूसरा आता है कि इंस्टॉलमेंट, तो आपकी अगर हो सकता है कि मल्टीपल इंस्टॉलमेंट चल रही हो पर लेकिन अगर ग्रोस वैल्यू आपकी फिफ्टी लाख से ज़्यादा की है उस प्रॉपर्टी की, तो आपको इंस्टॉलमेंट में भी TDS जमा करना होता है। अब यहाँ पर अगर मैं ये ले लूँ कि ये फर्स्ट इंस्टॉलमेंट है सिक्सटी लाख की, हम यहाँ मानते हैं कि अगर ये वैल्यू जो है वो इंस्टॉलमेंट में चल रही है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जैसे अगर दस लाख की आपने पहले इंस्टॉलमेंट दिया है तो दस लाख पे आप TDS जमा कर देंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर टोटल वैल्यू पे आप कर रहे हैं तब भी कोई दिक्कत नहीं है, आप एडवांस में पूरा का पूरा टैक्स जमा करके अपना टेंशन फ्री रह सकते हैं। तो मैं यहाँ पर सिक्सटी लाख के अकॉर्डिंग यहाँ पर लमसम एंटर कर रहा हूँ, ठीक है। अगर मैं इसको इंस्टॉलमेंट में लेता हूँ, सपोज करें मैं यहाँ पर दस लाख की इंस्टॉलमेंट लेता हूँ, तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर आपको मल्टीपल फॉर्म भरने पड़ेंगे तो उसमें आपको दिक्कत हो सकती है। ये फर्स्ट इंस्टॉल, ये लास्ट इंस्टॉलमेंट है या नहीं है, तो आपको अपने अकॉर्डिंग सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। और फिर उसके बाद जो है इंस्टॉलमेंट प्रीवियस क्या आती, अब करंटली कितनी क्रेडिट हो रही है, total value of stamp duty, ये रिक्वायरमेंट नहीं आती है जब आप इंस्टॉलमेंट में पेमेंट करते हैं। उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर TDS जो है ऑटोमेटिकली करेक्ट हो, मतलब आ जाएगा कि प्रीवियस इंस्टॉलमेंट में कितनी है। ये इंस्टॉलमेंट वाला तरीका हो गया। यहाँ पर हम लमसम सेलेक्ट करते हैं, वहां पर स्टैम्प ड्यूटी की वैल्यू भी मुझे एंटर करनी होती है। तो एक चीज का आप ध्यान रखें, क्या स्टैम्प ड्यूटी की वैल्यू जो है वो हायर देना है सेल, सेल कंसिडरेशन से, अगर वो हायर है तो फिर यहाँ पर स्टैम्प ड्यूटी की वैल्यू आएगी, और अगर लोअर है तो जिसने में आपका एग्रीमेंट हुआ है फिर वो वैल्यू आपको यहाँ पर लिखनी है। तो यहाँ पर हम एज्यूम कर लेते हैं कि जो प्रॉपर्टी की ट्रांजेक्शन वैल्यू है, जो स्टैम्प ड्यूटी वैल्यू है वो सेम है। अब मैंने आपको बता दिया कि यहाँ पर जो है वो आपको हायर वाली वैल्यू लेनी है। अगर स्टैम्प ड्यूटी की वैल्यू आपकी अस्सी लाख है और आपका एग्रीमेंट साठ लाख रुपए का है तो आपको स्टैम्प ड्यूटी वाली वैल्यू यहाँ पर एंटर करनी है, ठीक है। यहाँ पर स्टैम्प ड्यूटी की वैल्यू मांग रहा है और जो यहाँ पर हम वैल्यू लिख रहे हैं वो हमारे कंसिडरेशन की, कि आपने जो प्रॉपर्टी की ट्रांजेक्शन करी है उसके अकॉर्डिंग कितनी वैल्यू आ रही है, ठीक है। तो हम यहाँ पर इस टाइप से वैल्यूज एंटर करेंगे। यहाँ पर नो सेलेक्ट कर लिया, जो वैल्यू है उसमें डिफरेंस नहीं है।
तो यहाँ पर जो है आपका एक परसेंट के अकॉर्डिंग टीडीएस जो है कैलकुलेट करके आ जाएगा। कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर काफ़ी सारे मोड्स आपको मिल जाएंगे कि आपको पेमेंट किस टाइप से करनी है, पूरी डिटेल्स आपके यहाँ पर आएगी, ठीक है। वैसे आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि यहाँ पर आपका जो है वो हेड जो है वो चेंज हो सकता है, ठीक है। यहाँ पर जीरो जीरो टू जीरो भी आ सकता है, जीरो जीरो टू वन भी आ सकता है। ये इस बात पे डिपेंड करता है कि जो सेलर है उसका पैन कैसा है। मतलब कंपनी अगर है तो कंपनी का यहाँ पर कोड आ जाएगा, अगर नॉन कंपनी है तो नॉन कंपनी कोड आएगा। इसमें टेंशन लेने वाली बात कोई नहीं है। अब यहाँ पर डिफरेंट टाइप के मोड दे रखे हैं, net banking, debit card, pay out counter, NEFT, RTGS वाला। तो कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, आपका फॉर्म आ जाएगा, आपको उस बैंक में जाना है, चेक के थ्रू सबमिट कर देना है, ठीक है। या फिर अगर आप यूपीआई के थ्रू करना चाहते हैं, क्रेडिट कार्ड के थ्रू करना चाहते हैं, तो यहाँ पर पेमेंट गेटवे के थ्रू आप जा सकते हैं। अलग अलग पेमेंट गेटवे के माइनर चार्ज हो सकते हैं, वो आपको चेक करने हैं। कंटिन्यू पर क्लिक करना है, पेमेंट कर देनी है। पेमेंट करने के बाद आपके सामने पूरा फॉर्म आ जाएगा। ये पूरा का पूरा फॉर्म 26 क्यूबी आप अपने जो भी सेलर हैं उनको शेयर कर सकते हैं। अब ये फॉर्म के साथ साथ जो इसका फॉर्म सिक्सटीन बी है वो इसका जनरेट होता है सेवन वर्किंग डेज के बाद, या फिर कभी कभी टेन डेज भी लग जाते हैं। वो आपको डाउनलोड होगा ट्रेसेस के पोर्टल से। तो आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे CA Puneet Jain के नाम से आपको चैनल मिलेगा। गूगल पर भी आप सर्च करेंगे तो भी आपको मिल जाएगा चैनल। वहां पर मैंने फॉर्म सिक्सटीन बी की अलग से एक वीडियो बनाई हुई है, तो आप देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में भी आपको मिल जाएगी वीडियो। ये था कंप्लीट आज का वीडियो कि आपको किस टाइप से प्रॉपर्टी जो फॉर्म होता है, प्रॉपर्टी का 26 क्यूबी कैसे भरना होता है, सारी क्वेरीज जो भी अभी तक आई हुई हैं उनका मैंने यहाँ पर रिप्लाई भी कर दिया है। अब यहाँ पर आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है कि वेट करना है 26 क्यूबी भरने के बाद फॉर्म सिक्सटीन भी जनरेट होने का। फॉर्म सिक्सटीन बी देने के बाद ही ये एविडेंस माना जाता है, और जो सेलर है वो अपने पैन कार्ड से लॉगिन करके चेक भी कर सकते हैं। उनके 26 जो ए एस फॉर्म होता है उसमें भी दिखाई देगा, और ए I S जो फॉर्म होता है उसमें भी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी उनको। इस वीडियो को शेयर भी कीजिएगा, इसी टाइप के काफ़ी सारे वीडियोज मेरे यूट्यूब चैनल पर अवेलेबल हैं। चैनल का जो पर्पज है फुल्ली एजुकेशन है, आप चैनल को सब्सक्राइब करें ना करें पर वीडियो जरूर देखें, आपको हंड्रेड परसेंट बेनिफिट मिलेगा। ये वीडियो देखने के लिए थैंक यू।